शुभ प्रभात प्यारे बच्चों, हम पढ़ रहे थे हमारी पाठ्य पुस्तक क्षितिज से पाठ नंबर दो, ramlakshmanparshuramsamvad। ramlakshmanparshuramsamvad के दो पद्यांश की व्याख्या हम कर चुके हैं, आप पिछले वीडियो में देख सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे ramlakshmanparshuramsamvad से पद्यांश नंबर तीन की व्याख्या और शब्दार्थ। पाठ को समझने के लिए व्याख्या करना जरूरी है क्योंकि इसमें अवधी भाषा का प्रयोग किया गया है। जब तक आप पाठ की व्याख्या नहीं करेंगे, एक एक शब्द का अर्थ आप नहीं जानते हैं, तो पाठ का जो अर्थ है, भाव है, उसको हम नहीं समझ पाएंगे। साथ ही परीक्षाओं में जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसमें अभ्यास के प्रश्न के साथ साथ आपसे पद्यांश, पठित पद्यांश से प्रश्न पूछे जाते हैं। इसीलिए पद्यांश को, पदों को समझना बहुत ज़रूरी है। हर एक शब्द का अर्थ आप अगर समझ लेते हैं, उसकी व्याख्या समझ लेते हैं, तो परीक्षा में कहीं से कोई भी पद्यांश आता है तो बड़ी आराम से आप उसके उत्तर दे सकते हैं, आपको किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पाठ, पद्यांश नंबर तीन, इसके शब्दार्थ और व्याख्या करते हैं। शब्दार्थ आप साथ-साथ सुनते सुनते नोटबुक में नोट डाउन कर सकते हैं क्योंकि हर एक शब्द का अपना अर्थ है और जब हम व्याख्या करते हैं तो शब्द के अर्थ पे अगर अटक जाते हैं तो फिर बाद में व्याख्या में दिक्कत होती है। चलिए शुरू करते हैं पद्यांश तीन, शब्दार्थ और व्याख्या। बिहसि लखनु बोले मृदुवानी, अहो मुनिसु महाभट मानी। पुनि पुनि मोहि देखाव कुठारू, चहत उड़ावन फूकी पहारू। इहाँ कुंबड़ बतिया कोहू नाही, जे तर्जनी देखी मरी जाही। देखी कुठारू सरासन बाना, मैं कछु कहा सहित अभिमाना। भृगुसुत समुझी जनेऊ बिलोकी, जो कछु कहुओ सहो रिस रोकी। सुर महिसुर हरिजन अरु गाई, हमरे कुल इन पर न सुराई। बंधे पापू अपकीर्ति हारे, मारतहु पा परी तुम्हारे। कोटि कुलिस सम बचनु तुम्हारा, व्यर्थ धरहु धनु बान कुठारा। जो बिलोकी अनुचित कहेउ, क्षमहु महामुनि धीर। सुनी सरोष भृगुवंश मनि, बोले गिरा गंभीर। पिछले पदों में हमने देखा लक्ष्मण और परशुराम के बीच में संवाद होता है। लक्ष्मण हंसते हुए अभिमान के साथ परशुराम मुनि का अपमान करते हैं। परशुराम मुनि इस अपमान को सहन नहीं कर पाते, उन्हें बहुत ज़्यादा क्रोध आ जाता है और साथ ही लक्ष्मण से कहते हैं कि पूरे संसार में मेरा क्रोध प्रसिद्ध है, सभी संसारवासी जानते हैं कि मैं कितना क्रोधी मुनि हूँ और फिर भी तुम इस तरह की बातचीत मेरे साथ कर रहे हो। पिछले पद्यांश के आखिरी पंक्ति में हमने देखा कि परशुराम मुनि क्रोधित होकर कहते हैं कि जो ये मेरा फरसा है, मेरा जो कुल्हाड़ा है, जो मैं अपने हाथ में रखता हूँ, ये इतना भयानक है कि किसी भी गर्भ में पल रहे बच्चे का भी संहार कर सकता है। अब आगे ये सारी बातें सुन के लक्ष्मण जी कहते हैं, देखिएगा क्या कहते हैं।
बिहसी लखनु बोले मृदुवानी। बिहसी मतलब हंसते हुए, लखनु लक्ष्मण, बोले बोलते हैं, मृदु, मृदु का अर्थ होता है मीठी, वाणी मतलब आवाज में, मीठी वाणी में। आगे ये सारी बातें सुन के परशुराम मुनि की हंसते हुए लक्ष्मण कहते हैं, मीठी वाणी में कहते हैं, अहो अहो मुनीषु, मुनीषु यानी मुनीश्वर, मुनियों में श्रेष्ठ, महाभट, महाभट का अर्थ होता है महान योद्धा, महायोद्धा, मानी मतलब मानना, कि हे मुनि, हे मुनीश्वर, हे मुनियों में श्रेष्ठ, आप तो अपने आप को एक बहुत महान योद्धा मान रहे हैं। पुनि पुनि मोहि देखाओ कुठारू। पुनि पुनि का अर्थ है बार बार, मोहि मतलब मुझे, दिखाओ मतलब दिखाते हो, कुठारू, कुठारू मतलब फरसा, कुल्हाड़ी, जो उनके हाथ में शस्त्र है जिसको वो पकड़ के रखते हैं, फरसा या कुल्हाड़ी। तो यहाँ पर लक्ष्मण कहते हैं, हे महामुनि, आप अपने आप को बहुत बड़ा योद्धा मानते हैं और साथ ही मुझे बार बार देखकर अपना ये जो फरसा है ये दिखा रहे हैं। चहत उड़ावन फूकी पहारू। चहत मतलब चाहते हो, उड़ावन मतलब उड़ा देना, फूकी मतलब फूक मात्र से, पहारू मतलब पहाड़ को। ऐसा लगता है, लक्ष्मण कहते हैं परशुराम मुनि से, ऐसा लगता है कि आप तो फूक मार के ही पहाड़ को उड़ा देना चाहते हो, यानी कि इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हो, अपने मुंह मियाँ मिट्ठू कर रहे हो और एक फूंक से ही आप इतने विशाल पहाड़ को उड़ा देना चाहते हो। चहत मतलब चाहना, उड़ावन मतलब उड़ाना, फूंकी मतलब फूंक मार के, पहारू, पहारू है पहाड़। प्यारे बच्चों, यहाँ शब्दार्थ का बहुत बड़ा रोल है, तो आप देख रहे हैं हर एक शब्द का अर्थ है, उसको समझने की कोशिश कीजिए। आगे है, यहाँ कुंबड़ बतिया कोहू नाही। ये बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति है, साथ में परीक्षा में भी इसमें से प्रश्न पूछा जाता है कि इस पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए। यहाँ मतलब यहाँ पर, कुंभड़ बतिया, कुंभड़ बतिया, कुंभड़ एक प्रकार का फल होता है, काशी फल होता है। कुंभड़ बतिया कोऊ नाही, कोऊ मतलब कोई भी, नाही मतलब नहीं है। जो काशी फल होता है, जब फल कच्चा होता है, छोटे आकार का होता है, तो बहुत ही नाजुक होता है। अगर उस पर थोड़ा सा प्रहार करते हैं, थोड़ी सी चोट करते हैं, तो वो टूट जाता है। यानी कुंभड़ बतिया शब्द यहाँ पर कमजोरी के लिए या नाजुक के लिए प्रयोग किया गया है। तो यहाँ पर लक्ष्मण कहते हैं, यहाँ कुंभड़ बतिया कोऊ नाही, कि हे मुनि, यहाँ पर कोई भी काशी फल के समान नाजुक या कमजोर कोई भी नहीं है जिसको थोड़े से प्रहार मात्र से, थोड़ी सी चोट करने से जो टूट जाए। परीक्षा में इस पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए, इस तरह से प्रश्न आता है। अगर इस तरह का प्रश्न आता है तो आप उसका उत्तर दे सकते हैं। लक्ष्मण यहाँ कहते हैं कि हम दोनों भाई बहुत ही वीर योद्धा हैं। अगर आप समझ रहे हैं कि थोड़े से प्रहार से, थोड़ी सी चोट से आप हमें हरा देंगे, आप हमारा वध कर देंगे, तो ऐसा करना संभव नहीं है। यहाँ कुंभड़ बतिया कोऊ नहीं, यहाँ पर कोई भी काशी फल के समान कमजोर और छोटा नहीं है।
जे तर्जनी देखी मरी जाही, तर्जनी, तर्जनी हमारी उंगली होती है, जो अंगूठा होता है उसके पास वाली उंगली को इंग्लिश में हम इंडेक्स फिंगर भी कहते हैं। जे तर्जनी देखी, जो, जो तर्जनी मतलब जो तुम्हारी उंगली है, तर्जनी उंगली है, जो अंगूठे के पास वाली उंगली है, देखी मतलब देखकर, मरी मतलब मर, जाही मतलब जाना, कि जो तुम्हारी उंगली भर दिखाने मात्र से ही मर जाए, कि हम इतने कमज़ोर नहीं हैं, हम काशी फल के समान, कुंभड़ के समान हम इतने कमज़ोर नहीं हैं कि आप जरा सा उंगली दिखाएंगे और हम मर जाएंगे। हम भी वीर योद्धा हैं और युद्ध करना जानते हैं। आगे लक्ष्मण कहते हैं देखी कुठारू सरासन बाना, कि देखी मतलब देखकर, कुठारू, कुठारू मतलब जो आपका शस्त्र है, कुल्हाड़ा जो है, सरासन, सरासन का अर्थ होता है धनुष, धनुष का पर्यायवाची शब्द है सरासन, बाना मतलब बाण, कि आपके हाथ में ये फरसा है और साथ में धनुष बाण है, इनको देखकर मैं कछु कहा सहित अभिमाना, कि मैंने कछु मतलब कुछ भी, कहा मतलब कहा है, सहित मतलब साथ, अभिमाना मतलब अभिमान के साथ, कि मैंने जो भी बातें आपसे कही है, ऐसा नहीं है कि मैं आपको जानता नहीं हूँ, आपके हाथ में जो शस्त्र है, कुल्हाड़ा है और साथ में जो धनुष बाण आपने धारण किए हुए हैं, इनको देख कर ही मैंने सारी बातें अभिमान के साथ आपसे कही है। भृगुसुत समुझी जनेऊ बिलोकी, और आप भृगुसुत हैं, भृगु के वंश में पैदा होने वाले उनके पुत्र हैं, समझी मतलब जानकर, तो भृगुसुत यहाँ पर परशुराम का पर्यायवाची शब्द है, समझी मतलब जानकर, जनेऊ बिलोकी, जो आपने जनेऊ धारण किया हुआ है, बिलोकी, बिलोकी का अर्थ होता है देखकर, कि आपका जो जनेऊ है उसको देखकर ही मुझे समझ आ गया था कि आप भृगुसुत हैं और साथ में एक ब्राह्मण हैं। जो कछु कहू सहो रिस रोकी, जो जो भी, कछु मतलब कुछ भी, कहू जो आपने कहा है, सहो उसको मैं सहन कर रहा हूँ, रिस मतलब क्रोध, रोकी मतलब रोक कर। आगे लक्ष्मण कहते हैं कि मैं जानता हूँ कि आप ब्राह्मण हैं, आपने जनेऊ धारण किया हुआ है या गोपवीत धारण किया हुआ है, तो ये जो बातें आप मुझसे कह रहे हैं वो सारी बातें मैं सहन कर रहा हूँ, अपने क्रोध को शांत करके सहन कर रहा हूँ। सुर महिसुर हरिजन अरुगाई, अब ये बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति है, आगे वाली पंक्ति। सुर, सुर का अर्थ होता है देवता, महिसुर, महिसुर शब्द का प्रयोग पिछले पद्यांश में भी किया गया है। महिसुर का अर्थ होता है ब्राह्मण, मही का अर्थ होता है पृथ्वी और सुर मतलब देवता। तो ऐसा माना जाता है कि ब्राह्मणों का स्थान पृथ्वी पर बहुत श्रेष्ठ है, तो मही, महिसुर यानी उनको पृथ्वी का देवता भी कहते हैं। हरिजन, हरि मतलब ईश्वर, जन मतलब मानव, कि हरिजन यानी कि ईश्वर के जो भक्त हैं। अरु और गाय मतलब गाय। आगे लक्ष्मण कहते हैं सुर महिसुर हरिजन अरु गाई, कि जो देवता हैं, जो ब्राह्मण हैं, साथ में जो ईश्वर के भक्त हैं और जो गाय है, हमरे कुल इन्हीं पर न सुराई, हमरे कुल इन्हें पर न सुराई, कि हमारा जो कुल है वो इन्हीं, इन्हीं पर न सुराई। सुराई का अर्थ होता है वीरता, कि इन चारों के ऊपर किसी प्रकार की कोई वीरता नहीं दिखाता। इसीलिए जो भी बातें आप कह रहे हैं उनको सुनकर मुझे क्रोध तो बहुत आ रहा है, लेकिन मैं अपने क्रोध को रोक कर ही जो भी बातें आपसे कह रहा हूँ वो ज-, ये जान के कह रहा हूँ कि आप एक ब्राह्मण हैं, एक मुनि हैं।
हमरे कुल इन्हें पर न सुराई, यानी कि हमारे कुल में, हमारे रघुवंश में हमें ये नहीं सिखाया जाता कि देवताओं पर, ब्राह्मणों पर, ईश्वर के भक्तों पर और गायों पर किसी प्रकार की वीरता दिखाई जाए। बधे पापू अपकीर्ति हारे, बंधे, बंधे का अर्थ होता है मारना, पापू मतलब पाप, अपकीर्ति मतलब अपयश, हारे मतलब हारने पर। आगे लक्ष्मण कहते हैं अगर इन चारों में से किसी के साथ भी हम लड़ाई करते हैं या इनका वध करते हैं तो हमारे कुल का अपमान होता है, हमारे कुल का अपयश होता है। बंधे मतलब मारना, पापू अगर इनमें से किसी को भी हम मारते हैं तो हमें पाप लगता है। अपकीर्ति हारे, और अगर किसी भी प्रकार से हम इनके साथ युद्ध करते हैं और हार जाते हैं तो हमारे वंश में अपयश होता है, हमारे वंश में अपकीर्ति होती है। मारतहु पा परियु तुम्हारे, मारतहु मतलब यदि मार भी देते हो, पा मतलब पैर, परियु मतलब पढ़ना, तुम्हारे मतलब तुम्हारे, यानी कि हे मुनि, हे परशुराम मुनि, अगर आप मुझे मार भी देते हो, बार बार आप मुझे क्रोध में कह रहे हो कि मैं इस बालक का वध कर दूंगा, अगर आप मुझे मारतहु, मारतहु मतलब मार देना, पा मतलब पैर, परियु मतलब पढ़ना, अगर आप मुझे मार देते हो, मेरा वध कर देते हो, तो भी मैं आपके पैरों में ही पड़ूंगा, क्योंकि मेरे वंश में ये नहीं सिखाया जाता कि किसी ब्राह्मण के साथ युद्ध किया जाए या उन पर किसी प्रकार की कोई वीरता दिखाई जाए। आगे लक्ष्मण कहते हैं कोटि कुलिस सम वचनु तुम्हारा, कि हे परशुराम मुनि, कोटि, कोटि मतलब करोड़ों, कुलिश, कुलिश का अर्थ होता है वज्र, वज्र भगवान इंद्र का अस्त्र है। यहाँ पर आप देख रहे हैं दो शब्द हैं, अस्त्र और शस्त्र। शस्त्र होते हैं जिनको हम हाथ में पकड़ के चलाते हैं, जैसे धनुष और बाण। धनुष को हम हाथ में पकड़ते हैं, जैसे परशुराम मुनि का कुल्हाड़ा, उसको हम हाथ में पकड़ कर ही चलाते हैं। लेकिन अस्त्र वे होते हैं जिनको हम दूर से फेंक कर चलाते हैं, जैसे भाला आप कह सकते हो। इसी प्रकार इंद्र भगवान के पास उनका अस्त्र था वज्र, जो बहुत ही भयानक माना जाता है। अगर वज्र का प्रहार किसी के ऊपर कर दिया जाता है तो उसे बच पाना बहुत मुश्किल होता है। एक स्टोरी मुझे याद आ गई है, बीच में वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है तो काफ़ी ज़्यादा बातें मैं नहीं बता पाती वीडियो में, लेकिन फिर भी अभी याद आ गई है तो बता देती हूँ। हनुमान जी के ऊपर भी इंद्र भगवान ने वज्र का प्रहार किया था और वज्र का प्रहार करने की वजह से जो उनका मुंह था, उनके मुंह का आकार अलग प्रकार का हो गया था। आप हनुमान जी की फ़ोटो देखते हैं तो उनका जो मुंह है आप अलग ही प्रकार के आकार का हो गया था, क्योंकि वज्र प्रहार किया था भगवान इंद्र ने। इसीलिए वज्र एक प्रकार का अस्त्र है और कुल्हाड़ा एक प्रकार का शस्त्र है। कोटि करोड़ों कुलिस वज्र सम मतलब समान, वचनु मतलब वचन, तुम्हारा मतलब तुम्हारे। लक्ष्मण कहते हैं हे परशुराम मुनि, आपके ये कठोर वचन जो आप मुझसे कह रहे हैं ये करोड़ों वज्र के प्रहार से भी ज़्यादा कठोर हैं। जिस प्रकार वज्र का प्रहार बहुत कठोर माना जाता है, वैसे ही आपके जो वचन हैं जो बार बार आप मुझसे कह रहे हैं ये बहुत ही कठोर हैं।
व्यर्थ धरहु धनु बाण कुठारा, व्यर्थ मतलब बेकार में ही, धरु मतलब धारण कर रहे हो, धनु मतलब धनुष, बाण मतलब बाण, कुठारा, कुठारा मतलब कुल्हाड़ा, कि आपने तो बेकार में ही ये शस्त्र धारण किए हुए हैं, धनुष बाण को धारण किया हुआ है और साथ में इस कुल्हाड़े को धारण किया हुआ है। आपके वचन ही इतने कठोर हैं, इतने कठोर वचनों को आप बोल रहे हो कि ये करोड़ों वज्र के प्रहार के समान लग रहे हैं। जो बिलोकी अनुचित कहेऊ क्षमहु महामुनि धीर। आगे लक्ष्मण कहते हैं जो, जो मतलब जिनको बिलोकी, बिलोकी मतलब देखकर, जिनको किनको यानी कि धनुष बाण और कुल्हाड़ा जो आपने धारण किया हुआ है उनको देखकर, जो बिलोकी उनको देखकर, अनुचित कुछ गलत, कहेऊ मतलब कहा हो, क्षमहु मतलब क्षमा करना, महामुनि हे महान मुनि, धीर मतलब धैर्यवान, हे धीर महामुनि परशुराम, जो आपके धनुष बाण और कुल्हाड़ा को देखकर मैंने जो भी अनुचित बात कही है, जो भी गलत बात कही है, अगर आपको लगता है ये सारी बातें गलत हैं तो आप मुझे माफ़ कर दीजिए, आप मुझे क्षमा कर दीजिए। इस तरह लक्ष्मण परशुराम मुनि से क्षमा याचना करते हैं। ये सारी बातें सुन के अब परशुराम जी क्या कहते हैं देखिएगा। सुनी सरोष भृगुवंश मणि बोले गिरा गंभीर। सुनी मतलब सुनकर, ये सारी लक्ष्मण की बातें सुनकर, सरोष, सरोष का अर्थ होता है क्रोध, भृगुवंश मणि, भृगु के वंश की मणि स्वरूप, यानी कि ये भी परशुराम मुनि का पर्यायवाची शब्द है। भृगुवंश मणि, भृगु ऋषि के वंश में पैदा होने वाले मणि, मणि मतलब मणि, कि उस वंश की मणि के समान परशुराम मुनि बोले, बोलते हैं। गिरा, गिरा का अर्थ होता है वाणी, गंभीर मतलब गंभीर। ये सारी लक्ष्मण की बातें सुनकर परशुराम मुनि भृगुवंश मणि यानी परशुराम मुनि अपनी वाणी को गंभीर करके क्रोध के साथ बोलते हैं। अब क्या बोलते हैं वो हम अगले पद्यांश में पढ़ेंगे। इस प्रकार से हमने इस पद्यांश की व्याख्या की, साथ में शब्दार्थ भी देखे। आप भी इसकी व्याख्या कीजिए। आशा करती हूँ प्यारे बच्चों आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया, किसी प्रकार का कोई भी फीडबैक है तो आप मुझे मैसेज ज़रूर कीजिए। साथ में अगर कुछ समझ में नहीं भी आया या कोई सजेशन देना चाहते हो तो भी आप मुझे मैसेज कर सकते हो। तो अगले वीडियो में मिलेंगे अगले पद्यांश के साथ। पद्यांश नंबर चार की शब्दार्थ और व्याख्या करेंगे। तब तक आप अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, अपना ध्यान रखिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू वेरी मच प्यारे बच्चों, थैंक यू.